प्रेविद्ध्यार्तियों एक बार फिर आप सभी को नमस्कार नवांगुर डिजी लेसंस में आप सभी घब उनहां स्वागत है और आज फिर हम एक नए पार्ट के साथ इसका नाम है ब्रान्तो बालहा अर्थाद भटका हुआ बालक ठीक है या कह सकते हैं हम भरमित बालक इसको लेकर के यह सेमसी का छटवा पार्ट है चलिए अब हम इसको शुरू करते हैं इसको शुरू करने से पहले इसके जो सब्दार्थ हैं पहले हम उनको देख लेते हैं ब्रान्ताहा मतलब भरमित प्रेड़े तो मतलब खेलने के लिए केली भी मतलब खेलने खेल दवारा है कालं चेप तो मतलब समया बिच्छाने के लिए अरमान ょहान मतलब श्हिक्रता करते हुए निकी जो सब्दार्थ है इनको याद्ध करने में एक सुविधा यह है कि उनके जो सब्दों के जो अर्थ है वह लगत बगत जयादाध तर सप्दों के वही अर्फात कहें हम उनिके मिलता जुलता हुआता है जैसे ये ब्रांताह लिखा हुआ है मनलाब भिर्मित ठीक है, जैसे लिखा है त्वर्मानाहा मनलाब सीग्रता तुरंथ सुना हुआ सब्दें सब्सक्राइए से तंद्रालू मतलब आलसी एक पहले कि सलोफ हुआ करता था निंद्रा तंद्रा बह्तना मतलब आलसी ठीक है द्रशटी पथम मतलब देघाव में और पुस्तक दाखा मतलब पुस्तक्त को कि गुलाम वपाद्यायस मतलब गुरू के निस्कुडवासन हा मतलब जो ब्रक्ष की कोटर में रहने वाले आवान मतलब बुलावा हट माचरतम यह कहा हट माचरती मतलब हट करने पर कि मदू संग्रायब मदू संग्राय वेग रहा लपकी रस्सके संग्राय करने में लगे गुए रहना भूयो भूयो यह अब बार बार यह पुना पुना मत्या गर्वी तेन मतलब जूटे गर्व बाले चेट का मतलब पक्षी और चैंचोबा मतलब चौच से आददान मतलब ग्रणा करते हुए और स्वाधूनी मतलब स्वाधयुक्त और भक्चक बलाने मतलब खाने के लिए उपयुक्त कौर ठीक है इस प्रकार हमारे सब्दार्थ हो याते हैं चले आईए अब हम इस पार्ट संस्कित प्रण्ध पाठावलीहि इतिकत गरंता संपाधनम ग्रत्वा संग्रीत होसती प्रस्तुत यह है पाठ संस्कित की प्रॉण पाठा बली यह गरंत का नाम है इती उस कथा गरंत से संपाधन करके संग्रीत और अस्ति संग्रित किया गया है अस्याम कतायाम एक हा तादर्षा वाला हा चित्रो अस्ति इस कथा में एक हा तादर्षा वाला मतलब एक इस प्रकार के तादर्षा मतलब इस प्रकार के वाला हा चित्रो चित्र तो अस्ति बालक का चित्रत है यह उसका वर्णन है यश्च रुचि ही स्वाध्याया पेक्छया क्रीड ने पेक्छया क्रीड ने अधिकावती जिसका या जिसकी रुचि अपने अध्यन की अपेक्छा खेलने में अधिक होती है सासरवदा क्रीड नार्थ मेप अविलेसती परश्चा तस्च सकाया स्वास्वा क्वर्मनी सलगना वबंती मैं हमेशा खेलने के लिए एक्छा रखता है परश्चा मलब परंतु तस्च सकाया उसके दोस्त है स्वास्वा क्रमनि सलगना किंटु उसके जो दोस्त है वो सकाय मदल्स दोस्त है स्वास्वा मल्स अपने अपने कार्मे में लगई हुए ते असमात कारणात क कि इसकारण से त्य अन्यन से नाकुर्णती इस कारण से वह Rainbow sitcom 125 sand crypt and नहीं खेलते हैं अतहा एक आकी अतहा एक आकी सा नेरेश्यम प्राप्प भी चिंत्यती और अकेला ही नरास्ता को प्राप्त करके भी चिंत्यती सोचता है यत्सा एवरिक्ताह सन इतस्तताह भ्रामती जोब है खाली समय सना खाली होकर रखे इतस्तताह भ्रामती दरवदर गूंता रहता है कालां दरे वोदोवप्ती कुछ समय बीतने के बाद वोदोवप्ती उसको ज्यान होता है वोदो मनला बोद होना ज्यान होना या उसे ज्यात होता है कि सभी अपने अपने कार्यों करते हैं अतो मया पी त्रेव करतब्यं ताह इसलिए मेरे द्वारा भी बही करतब्य करना चाहिए एन जिससे मम काला हा सार्तक हा स्यात जिससे मेरा समय भी सार्तक हो ठीक है इस प्रकारी ये पार्ट है ये तो कहें पूरे पार्ट का वो था और अन्त में मलब्यों मैसेज मिलने वाला हो यही मिलने वाला है ठीक है चलिए अप्सुदू करते हैं इसको तो कह लखा है प्रांतहा कस्चिन वालहा पाड़ साला गवन बेला यांगरीड तुम आगच्छत बटका हुआ बालक या बिरमित कोई बालक पाड़ साला की समय पाड़ साला का जो समय था उस समय खेलने के लिए आ जाता हैं किन्तु तैन से के लिए कालम चेप तुम तदा को अपी ना वैस्चेसु उपलब्य मान आसीद है किन्तु उसके साथ खेलने के लिए उस समय चेप तुम समय पतीत करने के लिए कोई भी मत्र है वैसे मत्र उपलब्य मान आसीद उपलब्य नहीं होता है यतहा ते सरवे अपी पूर्व दिन पाठान इस मुरत्वा विध्या लएगा मनाए तौर्मान हाँ अब बन जो कि बेस अभी पूर्व दिन पाठान मतलब एक दिन पहले जो पाठी इस मुरत्वा पाठ को याद करके मलब एक दिन पूर्व जो हुंबर्क मिलाता हुँ इस मृत्वा मैं मलब यात्त्र के विद्ध्यालाय के लिए तुर्मानहां तुरंत यसी कृता से अब बन मलब चले गए तंद्रालू मलब आलसी बालाहा लजजया तेशाम द्रश्टी पतम अपी परीहरन एका के विद्धानम प्राविशत आलसी बालक लजजया से तेशाम उनकी द्रश्टी पतम अपी मलब उनकी निगहा से बच्ते हुए परीहरन एका की कि मा पी कोई उद्धानम प्राविशत की उद्धान में प्रवेश कर गया किसी उद्धान में चला गया परीहरन ठीक है सा अचिंतियत उसने सोचा बिर्मन्तु एते बरा कहा पुस्तक दास अहा उसने सोचा कि मिर्मन्तु एते बरा कहा पुस्तकों के गुलाम है अहम तु आत्मानम बनोदश्यामी मैं तो मनुरण्यन करूँगा संप्रती विद्ध्यालम इस समय विद्ध्यालाय को जाकर के फिर कुरुदश उपाद्यायश मुखम द्रश्टुम नेव इक्षामी मैं बिद्ध्यालाय जाकर के फिर से कुरुदश सिक्षक के मुख को नहीं देखना चाता हूँ द्रश्टुम नेव इक्षामी देखने की ख्षा नहीं है ये ते निस्कुडवासन अहा प्राणिन एव मम वैश्या संतु इती ये निस्कुडवासन मतलब पेड़ की कोटर में निवास करने वाले प्राणि ही मम वैश्या मतलब मित्र मेरे मित्र संतु मतलब होंगे अत इसके वाद सापस्पुद्धनम ब्रजंदम इसके बाद सापस्पुद्धानम ब्रजंदम मदुकरम दिश्टवा इसके बाद वैश्या पुस्पुद्धान को देख करके मदुकरम मदुकरम मतलब सहत को देख करके तम उनको क्रीड तुम खेलने के लिए दुई त्री वारम आहवायत आहवायत उनको दू तीन वार बुलाता है उस वो द्धनम में ब्रजंदम मदुकरम मतलब बहुरे उनको बठकते हुए बहुरों को घूमते हुए रिश्ट मतलब देख करके तम मतलब उनको क्रीड तो मतलब खेलने के लिए दू त्री वारम दू तीन वार आहवयत मतलब आहवयत मतलब आहवान वाला वो बुलाता है दू तीन वार उनको बुलाता है तता पी फिर भी भे मदुगरम अश्च वालक अश्च आहवानम त्रस्क्रदवान फिर भी उन बहुरों ने उस वालक के आहवान का त्रस्कार कर दिया मलबू नहीं आए ततुफ वहां से भूयो भूयह वह बार बार यह पुना पुना हटम चारती वह हट पूरुबग वह वालक सा मदू करा उन बहुरों को आगायत गागा करके बुलाता है बयम ही मदू संग्रे वेग रहाय थी कि हम मदू संग्रे सहत को एकटा करने में लगे हुए हैं तदा सावालाह अलम भासनेन अनेन मित्यागरवेन कीटेन और इसके बाद वह वालक के उस भासन को छोड़ करके मित्यागरवेन जूटे गरव में कीड़े किती विंचित्त यह सोच करके अन्यत्र तदा सावालाह अलम भासनेन अनेन मित्यागरवेन कीटेन वह कहता है बहवालक अलम भाववन अपने सब्दों से कहता है अनेन मतलब इन नित्यागरवेन इन घमंडी कीटेन मतलब इन घमंडी कीड़ों को यही रहने दो इत्ती विंचित ऐसा सोच करके अन्यत्त दत्त द्रश्टी ऐसा सोच कर उसमें अन्य जगे अपनी द्रश्टी डाली और चंचुबाह त्रण सलाकादिकम आददानम एकम चटकम अपश्यत उसने चड़िया को अपने चौंस से खांस के तिनकों को ले जाते हुए एकम चड़कम अपश्यत देखा और अब द चा और उनसे बोला आई चड़क पोता हा रे चड़िया मानुश च्मम मित्रम अवश्यसी इस मनुश्यसी आए जटक पोता हा मानुशश मम मित्रम अवश्यसी वह बोला इस मनुश्य या मुझ मनुश्य की मित्रम अवश्यसी मित्र बनोगी एही क्लीडावा आउखेलती हैं एतद सुष्कंत्रन त्यज्शत तुम इन सूखे धांस्कितनकों को त्याक करके स्वादूदी स्वाद्युक्त वक्षक बलाने खाने के कऊर तेद आश्या में दूँगा खाने के लिए कुछ एक और दूँगा या खाने के लिए कुछ उपलब्द कराऊंगा या दूँगा इती सा तु मया बटू बटू दुमश्य साकायां नीडम कारयां इती उक्तवाह सो करम वेक्रो अबबत मेरे दुवारा मेरे दुवारा बटू बटू दुमश्य साकायां मेरे दुवारा बरगत की ब्रक्ष की साकावा नीडम कारयां नीडम कार किया है इती उक्तवाह करके सो करम वेक्रो अपने काम में अबबत मतलब लग गया सो करम वेक्रो अबबत में अपने कारम में लगा हु संबंध्यत संभोद्यत कर्ता हुआ बोलता है रे मनुष्च box रे मनुष्यों की मित्र किम प्रैट की SJ दाग दिविशे तुम इसनी गर्मी में निद الفिंदाग दिविशे मुनल इनी गर्मी में किम प्रैट सी कहां गुं रहे हो एदम प्रच्चाय सीतलम तरू मूलम आस्रेश्च्वे एह सीतल चाया तरू मूलम आस्रेश्च्वे पेड की इस सीतल चाया में आस्रेश्च्वे आस्रेश्च्वे लेलू अहम अपी क्रीडा साहयं तो आ मेवान रूपम पच्च्या मी थी मैं भी खेलने के लिए थो मारे अनूरूपी ही पश्यमिती मैं किसी को देह रहा था या खोज रहा था कुक रहा प्रत्यवलत कुत्ता बोला यो मां में पुत्र पित्याह पूश्यती श्वामेनो ग्रह तष्य यो मतलब जो मा मतलब मुझको पुत्र पीत पुत्र की तरह प्रीती करता है अर्थाद इसने है रखता है प्यार करता है श्वामिनोग रहतस उस स्वामी के घर रक्षा नियोग कारण ना उसके घर की रक्षा करने ना नहीं मया ब्रश्ट ब्रश्ट तब्यम जरावी नहीं हटना चाहिए इसका संद्ध उसकी करने क्यों होनेगा ब्रश्ट तब्यम इसदापी जो मुझको पुत्र की दरह दने करता है तस स्वामिनगर उस स्वामी के घर के रक्षा नियोग कारण से आया है अर्थात कहें पन्म उसके घर की रक्षा करने से इसका संद्ध रिच करने तो कारणा उसकी रक्षा करने से ना लगो जागा ना मया ब्रश्ट तब्यम इसद अपी मलब इसद अपी मलब थोड़ा सा ब्रश्ट तब्यम मलब नहीं अटना चाहिए मलब थोड़ा सा भी मेरे दुवारा नहीं अटना चाहिए मलब मेरे दुवारा उस स्वामे के मेरे दुवारा मया मनला मेरे दुवारा उस स्वामी के घर की रक्षा के लिए थोड़ा सा भी नहीं अटना चाहिए ठीक है अर्तात मुझे उसके घर छोड़कर नहीं जाना चाहिए ठीक है रक्षा नियोकार्णा मनला उसकी घर की रक्षा करने से रक्षा नियोकार्णात ना मनला रक्षा करने से मया रक्षा करने से मया रक्षा करने से नहीं रक्षा करने से मीरे दुवारा थोड़ा सा भी भिर्मित नहीं होना चाहिए या थोड़ा से भी नहीं बटकना चाहिए ठीक है एक उत्ता उला तो सर्वई ये निसिद्धा सभी लोगों निसिद्धा मना कर दिया सा वालो भग्न मनुरत हा उस बालक की भग्न मनुरत हा उसकी तो इतना हो गया ने खिलिएर सावालो भगनुमनोरतहा भगनुमनोरतहा भगनुमनलग तूट जाना उस बालक की जो एक्छाएं तूटकर सनमलग बाला तूटी बह बालक अपनी एक्छाओं को तूटी हुए जान करके कथम असमन जगती इस संसार में कैसे प्रतेक सौ स्वाकार ये निमगनुभपती की कैसे संसार में प्रतेक यह सबी लोग अपने अपने कारों में लगे हुए हैं ना को अपी मा में ब्रता कालचीप हम सहते बलब ना को कोई भी नहीं कोई भी नहीं मेरी तरह ब्रता कालचीप हम सहते मेरी तरह वेर्थ समय व्यतीत नहीं कर रहा है नमा एतेव्यहा उन सभी को नमस्कार जिनोंने यही मैं तंद्रालू तायाम उत्सा समा पादेताहा नम एतेव्यहा उन सभी के लिए नमस्कार यही मला जिनके द्वारा मैं तंद्रालू तायाम मुझे मुझे आलसी को कुछ सा कुंठित करके समा पादेताहा उससे जागरत कर दिया है जिनके द्वारा मैं तंद्रालू तायाम मुझे आलसी कुछ सा कुंठित करके पुंठित करके मतलब एक प्रकार्चो उसको लग्जित करके समा पादेताहा उसको जगा दिया या उसको ठीक है जनोंने मैं मतलब मुझे को तंद्रालू तायाम मेरे आलसी या मेरे आलश कि या मेरे आलश मैं कुछ सा मतलब कुंठित कर दिया ग्रणा का भावत्पन कर दिया ये तुमारा आलश से ठीक नहीं है वो किस कारण हुआ उसको जब वो जिन-जिन से मिलने गया जिन-जिन की साथ खेलने गया सबीने मना कर दिया तो बाद में उसको क्या हुगा ऐसास हुगा उसको अपनी आलसी पन पर घ्रणा हुई कुछ सा कुंटित हुगा ठीक है समा पादेता हा मनलब उस पर भाव उत्पन हो गया घ्रिणा का ठीक है फिर वो क्या करा है इसके बाद अतम अपने योग अहम अप्पी करो में मैं भी करूंगा अत्व सवचितम मतलब मैं भी अपने योग काम हम अप्पी करूंगा इती विचार एंसा विचार करके तो रतम पाद सालाम अगच्छत और तुरंत ही पाद साला को गया तता वहाँ प्रभृती शा विध्या वैसनी बहाँ है बहुत सारी विध्या वैसनी विध्याओं में ब यह कहें अपन किताबों में विश्थो करके महतीम बैदूसीम बहुत विद्वान यह यह कहें प्रसिद्धी संपेदम मतलब धन्चा अलवत अलवत मतलब उसको देखिए बहाँ प्रभृती सा बिध्या वैसनी बहें बिध्या में इतना करके मे believing बिदूसीम उसको बहुत तो विद्वान तमिली उसने अपनी अंदर विद्वता हासिल की है यह ज्यानी हुँआ प्रफाम प्रसिद्ध हुआ संपधम संपधम मनलब धन लक्षमी Snaff Arava मनलब धन लक्षमी आदी को आलवध मनलब प्राप्त किया क्यों कर दो क्यों कि यह लंगलकार में चल रहीधि यह कह था और हमने आपको पहले भी बताया है कि जहां पर आलगा होता है भापर क्या होता है आपका लंगलकार होता है ठीक है तो इस प्रकार यह पार्ट यहीं पूर्ण होता है और पार्ट आपको कैसा लगया आप जरूर कमेंट करके बताएं और अगली वीडियो के साथ हम तर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद और अंत में हमें बहुत मेंसेज मिला कि वह वालत सबके सांथ जाएं सबके सांथ लेकिन कोई विश्के सांथ नहीं रहता है साथ निरता है क्योंकि उसकी जो है खेलने में ध्यान रहता है और चुकि बाकी सबी लोग क्या अपने काम में बैस्त रहते हैं तो ठीक है तो इस चैप्टर से या इस कहानी से में यही सिक्चा मिलती है कि हमें भी अपने जो जो करतब हैं वो करना चाहिए बिद्धारति हैं पढ़ना चाहिए ठीक है तो जो जिस अवस्ता में है उसको अपनी अवस्ता के अनुसार जो अपने करतब हैं उन करतब्यों को पूर्ण करना चाहिए ठीक है तब ही हमें अपनी जो कहें मन चाहिए या हम कहें कि जो हम अपनी एक्षा रखते हैं वो अपनी एक्षा या धन्यवाद